नमस्कार दोस्तों, मैं भुवन भंडारी candlestick analysis में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा, क्योंकि आज हम इस वीडियो में binary options trading के लिए सबसे एक्यूरेट और सबसे strong support and resistance find करना और उसमें perfect support and resistance draw करने का सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा, जो आपके लिए बेस्ट और accurate support and resistance find करने का पहला वीडियो होगा। क्योंकि support and resistance सिखाने के नाम में लोग कुछ भी सिखाते हैं, जो आज तक आपने support and resistance ड्रॉ करना सीखा वो तरीका सही नहीं था, ये आपको ये वीडियो कंप्लीट देखने के बाद महसूस होगा। पहले आपको support and resistance कितने प्रकार के होते हैं ये जानना जरूरी है। वैसे तो support and resistance कई प्रकार के होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा यूज होने वाला support and resistance दो प्रकार के होते हैं। पहला स्विंग हाइज और स्विंग लोज पर हॉरिजॉन्टल लाइन या रेक्टेंगल ड्रॉ करके support resistance यूज करते हैं, और दूसरा ब्रेक एंड रिटेस्ट का support and resistance होता है, जो सभी प्रकार के support and resistance में सबसे ज़्यादा काम करता है, क्योंकि इसमें हम ट्रेंड के डायरेक्शन में सिग्नल लेते हैं। और मैं अपने forex trading में पिछले 12 साल से यही ब्रेक एंड रिटेस्ट का support and resistance यूज करते आ रहा हूं, जिसका रिजल्ट मुझे अमेजिंग मिलता है। और यही सीक्रेट मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। Support and resistance कंप्लीट सीखने के लिए एक महीने से भी ज़्यादा वक्त लगेगा, उसी को मैं बहुत ही शॉर्टकट में ये छोटा सा वीडियो में सिखाने की कोशिश करूंगा। ब्रेक एंड रिटेस्ट का support and resistance फाइंड करने के लिए पहला पॉइंट आपको देखना है, वो है मार्केट ट्रेंड में होना चाहिए। इस तरह मार्केट अप ट्रेंड में चल रहा होता है तो हम सिर्फ परफेक्ट सपोर्ट लेवल्स फाइंड करेंगे, और अगर मार्केट इस तरह डाउन ट्रेंड में चल रहा होता है तो हम सिर्फ परफेक्ट resistance फाइंड करेंगे। लेकिन इस तरह का जिगजैग मार्केट में support and resistance ड्रॉ करना लॉस को बुलाना है। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है मार्केट ट्रेंड में होना चाहिए। जब मार्केट ट्रेंड में होता है तो हम वेव्स काउंट कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह के सारे मार्केट्स वेव पर चलते हैं, जिसे हम इलियट वेव बोलते हैं, जो इस तरह वन टू थ्री फोर फाइव और उसके बाद मार्केट में करेक्शन होता है, जिसे हम ए बी सी बोलते हैं। One two three four five A B C.
ये बनने के बाद वेब का एक साइकिल कंप्लीट होता है। उसके बाद फिर one two three four five A B C करके मार्केट ऊपर चला जाता है। ये सिर्फ ट्रेंड वाले चार्ट पर ही नहीं बल्कि ए टू जेड सारे चार्ट्स में देखने को मिलेगा, लेकिन ट्रेंडिंग मार्केट में आसानी से दिख जाएगा और जिगजैग मार्केट में देखने में थोड़ा मुश्किल होगा। वेब पहचानने के लिए ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा। फॉरेक्स के प्रोफेशनल ट्रेडर्स जिगजैग में भी वेब आसानी से पहचान लेते हैं, क्योंकि इलियट वेब का वेब मेजर करने का फॉर्मूला भी होता है, उसे हम यूज करके जिगजैग में भी हम वेब को आसानी से पहचान लेते हैं। लेकिन आपके लिए, बिगिनर्स के लिए इस तरह का क्लियर ट्रेंडिंग मार्केट में आज का स्ट्रेटेजी पर ट्रेड करना सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगा। आपके पास बहुत सारे चार्ट्स हैं, आप किसी में भी ट्रेड कर सकते हैं, तो आपको जिगजैग मार्केट में डूबने के लिए क्यों घुसना है? इसलिए नंबर वन, मार्केट इस तरह ट्रेंड में होना चाहिए। अब ट्रेंड पहचानने में मुश्किल होता है तो आप एक ट्रेंड लाइन लीजिए और इस तरह लोच को कनेक्ट कीजिए। उसके बाद इस ट्रेंड लाइन को देखिए, अगर ये ट्रेंड लाइन ऊपर की ओर जा रहा है तो मार्केट अप ट्रेंड में है, और अगर ट्रेंड लाइन नीचे की ओर जा रहा होता है तो मार्केट डाउन ट्रेंड में होगा। डाउन ट्रेंड का परफेक्ट एग्जाम्पल अभी देता हूं। इसलिए नंबर दो, ट्रेंड पहचानने के बाद जब भी मार्केट इस तरह का एक हाई बना लेता है, उसके बाद अगर इस हाई को ब्रेक करके मार्केट ऊपर चला जाता है, यानी हाईएस्ट हाई बना लेता है, अभी के लिए ये हाईएस्ट हाई हुआ, अगर इससे बड़ा हाई बना लेता है तो ये हाईएस्ट हाई हुआ। इस हाई को ब्रेक करके मार्केट ऊपर जाते ही आपको इस हाई पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है, और ये हॉरिजॉन्टल लाइन कैसे ड्रॉ करना है ये भी समझना बहुत ज़रूरी है। ये जो हाई है इसके लेग के टॉप पर हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं रखना है, बॉडी के टॉप पर रखना है। मार्केट अगर ट्रेंड को रिस्पेक्ट करके ऊपर जाने वाला होगा तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन को जरूर टच करके ऊपर जाएगा। अब हमें वेट करना है और देखना है जब इस लाइन को टच करने के लिए आएगा मार्केट, तब यहाँ पर रिवर्सल कैंडल बनता है कि नहीं। रिवर्सल पैटर्न नहीं बनता है तो भी अगर मार्केट ट्रेंड में जाने वाला होगा तो इस लाइन को टच जरूर करेगा, उसके बाद ऊपर जाएगा। लेकिन हमें इस लाइन पर परफेक्ट रिवर्सल candlestick पैटर्न चाहिए। रिवर्सल कैंडल में बाई के लिए perfect bullish engulfing, perfect hammer और परफेक्ट इन्वर्टेड हैमर, ये तीन पैटर्न्स में से कोई एक बनना है, और वो कैसे बनना है प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग के लिए ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। और ये मेरे वीडियोस के अलावा आप इंटरनेट पर लाखों वीडियोस देखिए, कोई नहीं बता पाएंगे। ये मैंने ट्रेडिंग करते करते खुद फाइंड आउट किया है। हमने जो परफेक्ट लाइन ड्रॉ किया, मार्केट नीचे आने के बाद इस लाइन पर आकर बैठना चाहिए, जैसे हम बेंच पर पैर नीचे लटका के बैठते हैं। जिस तरह ये बेंच है, इसको हमारा सपोर्ट का लाइन मानिए।
जिस तरह ये यहाँ पर बैठा है पैर नीचे लटका के, हमारे सपोर्ट के हॉरिजॉन्टल लाइन पर भी कैंडल इसी तरह बैठना चाहिए, नीचे लेग छोड़कर। जो हमारा रिवर्सल कैंडलस्टिक होगा वो इस हॉरिजॉन्टल लाइन पर बैठना चाहिए। जब सिग्नल बनेगा तब आपको चेक करना है इस सपोर्ट को रिटेस्ट करने जो कैंडल्स आएंगे उनमें से एक कैंडल का भी बॉडी इस हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे नहीं होना चाहिए। ये एक मेजर सीक्रेट है जो मैंने आज आपको बताया। इसमें और भी सीक्रेट्स हैं जो इस तरह के वीडियोस में बताना संभव नहीं है, लेकिन अभी आपके लिए इतना समझना ही काफ़ी है। इसमें अभी मैं एक परफेक्ट सिग्नल पर लाइव ट्रेड करके भी दिखाऊंगा। इसी तरह ट्रेडिंग मार्केट में जितने भी हाईएस्ट हाइज बनते जाएंगे वहां पर हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते जाना है। अब हम डाउन ट्रेंड का एक परफेक्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ जीबीपी एयूडी पर अभी अभी डाउन ट्रेंड शुरू है, क्योंकि यहाँ पर ये जो लो है इसको ब्रेक करके लोएस्ट लो बनाया है और इसने इलियट वेव का रूल को भी फॉलो किया है, इसलिए यहाँ भी वेव कंप्लीट होगा। One two three four five A B C. Down trend में हमें सिर्फ सेल सिग्नल ढूंढना है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि यहाँ सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया था, उसके बाद इस लो को ब्रेक किया है, तो अब हम पहले यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करते हैं। यहाँ पर ब्रेक एंड रिटेस्ट का सिग्नल बन सकता है। बेरिश एंगल्फिंग बन गया, दो मिनट्स के लिए सेल ऑर्डर लगाते हैं। पहले ये ट्रेड निकल जाए फिर इसमें थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूंगा। इससे पहले मैंने अप ट्रेंड के लिए जैसा एग्जाम्पल दिया था सेम वैसा ही हॉरिजॉन्टल लाइन डाउन ट्रेंड के लिए भी ड्रॉ करना है। इस लाइन पर ये कैंडल्स बैठना चाहिए, बॉडी लाइन के नीचे नहीं होना चाहिए, लाइन के नीचे सिर्फ लेग रहेगा। और जब ये कैंडल्स यहाँ रिटेस्ट करने आएंगे उस वक्त भी कैंडल्स का बॉडी इसी लाइन में रुककर रिवर्सल पैटर्न बनना चाहिए। लेग्स लाइन के ऊपर और बॉडी लाइन के नीचे होना चाहिए। उसके बाद मार्केट इस तरह नीचे जाता है। देखिए कितना परफेक्ट सिग्नल बना था। पहले लाइन पर कैंडल्स बैठना चाहिए और रिटेस्ट करते आते वक्त कैंडल्स पर लाइन बैठना चाहिए। सेम ऐसा ही यहाँ परफेक्ट सिग्नल बना था। ये price action support and resistance का पार्ट वन वीडियो है। इसमें और पार्ट्स बनाने के लिए अगर आपके कमेंट्स आते हैं तो price action पर और पार्ट्स बनाते जाऊंगा।
आपको इसमें कुछ ज़्यादा जिज्ञासा है तो आप हमारे लिंक से कोटेक्स पर एक अकाउंट क्रिएट कीजिए। इसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर है। और उसके बाद इनका जो मिनिमम डिपॉजिट है या आपको जितना डिपॉजिट करना है वो डिपॉजिट कीजिए और अपना आईडी हमें सेंड कीजिए। उसके लिए इसी पेज को स्क्रॉल डाउन कीजिए, यहाँ पर कंटेक्ट अस सेक्शन होगा, इसको क्लिक कीजिए और यहाँ से आप अपना आईडी हमें सेंड कर सकते हैं। हम आपका आईडी देखेंगे, उसके बाद आपको बाइनरी सपोर्ट का एक स्पेशल ईमेल देंगे। उस ईमेल पर binary trading से रिलेटेड कोई भी जिज्ञासा हो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर थ्री बिजनेस डेज के अंदर मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।